हमारे प्रधानमंत्री यदि 80 करोड़ गरीबों को फ्री का खाना दे रहे हैं, फ्री फंड का खाना दे रहे हैं, तो क्या हम बधाई के पात्र नहीं है? क्या हमको प्रधानमंत्री जी को बधाई नहीं देना चाहिए?
सत्ताएँ जब अपने गुरूर में होती हैं और जनता को दरिद्र समझ लेती हैं तो जुबान ऐसी ही होती है जहाँ जनता के टैक्स से ही जनता को दिए जाने वाले भोजन को सांसद फ्री फंड का बोलता है। यह भाजपा के सांसद nishikant dubey हैं जो कि संसद में बैठकर इस तरह की जुबान बोल रहे हैं और कह रहे हैं प्रधानमंत्री मोदी फ्री फंड का खाना दे रहे और क्या वह बधाई के पात्र नहीं हैं। इनकी जुबान से समझिए कि जनता इनके लिए क्या होती जा रही है। यह ठीक उसी भाषा में बात करते हैं जैसे तानाशाह राजाओं के दरवाजे पर जनता पड़ी रहती है मेहनत मजदूरी करके और उनको कुछ रोटियों के टुकड़े फेंक दिए जाते हैं और उन टुकड़ों के बाद भी एहसान की जुबान इसी के करीब की होती है। पर इन सत्ता नसीनों को और इन सत्ता के तानाशाहों को याद रखना चाहिए कि सत्ताएँ जब भी इन बदजुबानियों पर उतरती हैं और जनता को जब भी वह भिखमंगा समझ लेती हैं तो वह दिन दूर नहीं होता है जब जनता इन्हें समुद्र के किस गर्त में ढकेलती है, इनकी पीढ़ियों को भी याद नहीं रह पाता। यह इतिहास नहीं पढ़ते। इन भाजपाइयों को चाहिए कि यह इतिहास पढ़ें, यह लोकतंत्र के इतिहास को पढ़ें, दुनिया में तानाशाहियों और राजतंत्र के इतिहास को पढ़ें कि बहुत मामूली गरीब और बहुत बेचारी और लाचार दिख रही दुनिया में जो जनता रही है, उसने भी अपने मुल्क के तानाशाहों को सत्ता से न सिर्फ नीचे ढकेला है बल्कि उन्हें जमींदोज किया है। यह जिन्हें आदर्श मानते हैं हिटलर को, हिटलर के भी इतिहास को अगर ढंग से यह पढ़ लें तो इन्हें पता चल जाएगा कि उसका क्या हुआ था। इसलिए इस जुबान पर अगर यह माफी नहीं मांगते, प्रधानमंत्री खुद आकर सदन में यह नहीं बोलते कि यह हमारा सांसद बौरा गया है और वह तो हमारे माई बाप की कमाई है। जनता माई बाप होती है नेताओं की, वह एक एक रुपए का टैक्स देती है। जनता से हर काम छीन लिया तुमने, कभी जीएसटी लगाया, कभी नोटबंदी की, कभी तुमने कोरोना लॉकडाउन किया गलत तरीके से, और उसकी वजह से जब आप बेरोजगारी भयंकर लेवल पर है, गरीबी दर गरीबी बढ़ती जा रही है, हंगर इंडेक्स में लगातार हम ऊपर चढ़ते चले जा रहे हैं, तब तुम कहते हो कि फ्री फंड का खाना प्रधानमंत्री दे रहे हैं। जैसे गुजरात के उनके खेतों में पैदा हो रहा यह अनाज है जिसे nishikant dubey अपने ट्रैक्टर और टाली से लाकर देश की जनता को बांटता है।
यह जुबान बंद होनी चाहिए, तानाशाहों की जुबानों पर तालाबंदी होनी चाहिए, अन्यथा जनता विद्रोह पर कब किस वक्त उतारू हो जाए इन्हें अंदाजा नहीं होगा, क्योंकि यह पूरे देश को एक ही लाठी से हाँक रहे हैं और इन्हें लगता है कि इनकी बदजुबानियों से यह शहंशाह बन जाएंगे और देश में राजतंत्र कायम कर फर्जी हिंदूवाद का एक मुलम्मा चढ़ाकर देश को गुलाम बना डालेंगे। जनज्वार जनता की।